सो, नमस्ते दोस्तों, फिर से एक बार मैं mitul mehta आप सबका आज के इस सेशन के अंदर हार्दिक स्वागत करना चाहता हूं। आज इस सेशन के अंदर हम केस स्टडीज़ के माध्यम से moving average, ये जो एक इंडिकेटर टूल, आप इसे जो भी नाम देना चाहें दे सकते हैं। नाउ ये अपने आप में you know ऑनेस्टली अगर आप मैं आपको बताऊं that I am a fan of moving average. देखो, moving average बहुत सारी चीज़ें आपको बता सकती हैं और moving average अपने आप में एक पूरा की पूरा एक टॉपिक है। नाउ uh, बहुत सारे इंडिकेटर्स ऐसे हैं कि जिसको आप you know independently use नहीं कर सकते, जैसे फॉर एग्जांपल सुपर ट्रेंड, uh, क्योंकि अपने आप में बहुत सारे फेक सिग्नल देता है। uh, फिर लेट्स से uh, हमने एक इंडिकेटर का इस्तेमाल uh, हमने सीखा था इंट्राडे के लिए, that is called a VWAP. Now VWAP indicators like zigzag, indicators like you know A T R, like super trend, ऐसे बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं जिसको अगर आप स्टैंड अलोन इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे तो रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा। But I would say moving average अपने आप में एक इतना बड़ा I would say एक टॉपिक है एंड एक कंप्लीट strategy है कि आप स्टॉक सिलेक्शन कर सकते हैं, आप एंट्री कर सकते हैं, एग्जिट कर सकते हैं, ट्रेल स्टॉप लॉस रख सकते हैं, लॉस ऑफ मोमेंटम आपको पता चल सकता है, आपका जो trend analysis, long term, short term and momentum, ये सारी चीज़ें अगर आप करना चाहते हो सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ के माध्यम से, तो वो है आपका moving average. मैंने अपने करियर में बहुत सारे लोगों को you know बहुत अच्छी वेल्थ क्रिएट करते हुए देखा है with the help of moving average. और अगर आप मुझसे पूछें, I am I am a very big fan of moving average और आज भी मैं moving average का इस्तेमाल करता हूँ in one and other way, and ये रिजल्ट ओरिएंटेड है। तो आज इस सेशन के अंदर हम देखने की कोशिश करेंगे। इनफैक्ट जो लोग मुझे लाइव देख रहे हैं, आज है फोर्टीन्थ अप्रैल, ऑलराइट। नाउ अभी हमने कुछ घंटे पहले, ऑलराइट, इवन you know सुबह सुबह जब मैं उठा, कल रात को जब मैं सोया तो uh, मैं न्यूज़ देख के मैं सो रहा था एंड uh, एक uh, हम जानते हैं कि इसराइल ईरान के बीच में जो टेंशन है वो बढ़ रहा था। And as the Friday ends, Saturday Sunday में uh, ये क्रिस्टल क्लियर न्यूज़ के अंदर आ रहा था कि 24 से लेकर 48 घंटे के अंदर ईरान रिटेलिएट करेगा, एंड जो कि हमने आज सुबह होते हुए देखा। And it is very much possible that सोमवार को nifty 200 से 300 पॉइंट नीचे खुले। नाउ ये कुछ ऐसे इवेंट है जिसको आप एडवांस में प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। शायद एस्ट्रोलॉजी या कोई न्यूमरोलॉजी या इस तरीके की कोई शास्त्र जो है वो इस तरीके के इवेंट को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। बट आज इस सेशन के अंदर मैं आपके साथ ये हम you know साथ में मिलकर CaseStudy करेंगे कि एक तो इस तरीके का जो सिनारियो है, क्या इसमें indicators like moving average can help us, number one. दूसरा, क्या हमें एडवांस में कोई सिग्नल, संकेत, कुछ you know hint या क्लू मिला था, वो सारी चीज़ें देखेंगे। एंड हम ये भी देखेंगे कि आप में से बहुत सारे लोगों की शायद कुछ पोजीशन हो सकती है, तो क्या आपकी पोजीशन में हमें सोमवार को फ़ायदा होगा या नुकसान होगा, आगे की हमारी रणनीति क्या होगी, वो सारी की सारी चीज़ें आज इस सेशन के अंदर हम देखने वाले हैं। सो, सबसे पहले I request all of you just write excited in the comment section, क्योंकि जैसे you know थोड़ी सी मेरी एनर्जी आज ज़्यादा है, uh, वैसे ही मैं चाहता हूँ कि आपकी भी थोड़ी सी एनर्जी ज़्यादा हो। I request all of you just write yes in the comment section, excited in the comment section, जो आपका मन आता है आप लिखो, सो दैट मुझे भी थोड़ी सी एनर्जी आए and uh, you know and learn something and how to you know make money even in such kind of scenario which is as compared to a war, alright. तो उसमें हम कैसे पैसे कमा सकते हैं, अपॉर्चुनिटी को कैसे यू नो जनरेट कर सकते हैं या इनकैश कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें आज इस सेशन के अंदर हम देखने वाले हैं। Alright, so I'm very very happy for all of you. Thank you so much for coming. Thank you so much for joining. And let's do the first thing first. Uh, nifty से ही एनालिसिस हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको अपने जो मेरी जो स्क्रीन है इसके ऊपर की जो, जो मैंने लगा के रखा है ये मैं आपके साथ में शेयर कर दूँ। Basically I have used two things, alright. एक ऐप मैंने इस्तेमाल किया है moving average, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो, एंड दूसरा जो मैं इस्तेमाल करता हूँ इस पर्टिकुलर सेशन के लिए that is called a zigzag. Alright, ये दो चीज़ें मैंने लगा के रखी है। ये जो जिगजैग है ये और ये moving average है, अगर मैं बताऊं तो दोनों की दोनों ये लैगिंग इंडिकेटर है। अब आप बोलोगे सर ये लैगिंग कैसे हुआ, क्योंकि देखो you know moving average की जो आपकी वैल्यू है, जैसे here we are using the thirty nine का moving average, तो ये करंट कैंडल से 39 कैंडल जो पीछे है, ऑलराइट, ये सारे कैंडल्स का एवरेज निकालेगा और इस तरीके से moving average चलेगा, यानी जो हो गया है उसके ऊपर एनालिसिस करेगा। एंड जिगजैग अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि देखो लास्ट जिगजैग जो है वो आपको यहाँ पे दिखा, इसके बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पे कोई भी आपको लाइन नहीं दिख रही है। अब मंडे को जब मार्केट नीचे होपफुली यहाँ पे जब नीचे खुलेगा तो ये जो लाइन है ये आपको इस तरीके से चलते हुए आपको दिखेगी। Now it's a matter of practice. Now इस तरीके की प्रैक्टिस आप भी कर सकते हो। आज इस सेशन के बाद आप ऐसे 10-15 चार्ट आप निकालो कि जहाँ पे जिगजैग का ये वाला जो पोर्शन जो है ना ये आपका ब्लैंक हो, ऑलराइट, सो दैट आप इसको अंडरस्टैंड कर सके, प्रैक्टिस कर सके। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि जिगजैग जो है ये एक लैगिंग इंडिकेटर है। अब आपके मन में सवाल आएगा कि लैगिंग है तो इसका इस्तेमाल कैसे करें, तो मैं जो करता हूँ, मैं सबसे पहले बता देता हूँ कि ऑलवेज मेरी, मेरी जो यू नो प्रैक्टिस है वो ये है कि सबसे पहले मेरे लिए one of the very very important जो चीज़ होती है वो है स्टॉक, ऑलराइट। और स्टॉक में इसके लिए बिकॉज आई बिलीव कि एक लूप, एक क्राइटेरिया जो बना दिया, उस लूप उस क्राइटेरिया के बाहर नहीं जाना, ये है मेरा आई वुड से एक प्रैक्टिस। तो जो stocks मान लीजिए कि मैंने 2 5 10 जितने भी स्टॉक को जो मैं देखता हूँ, ऑलराइट, उसी स्टॉक के अंदर एनालिसिस करना है, हर एक में नहीं करना है। उसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। <clears throat> जैसे ये moving average जो हम यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं, moving average अपने आप देखो किसी भी टाइम फ्रेम में किसी भी स्टॉक में आप moving average की कोई भी वैल्यू आप लगा सकते हो, आपको कोई रोकेगा नहीं, आपको कोई टोकेगा नहीं। क्यों? क्योंकि moving average में कोई रोक टोक इसके लिए नहीं है, क्योंकि अपने आप में moving average एक कॉन्सेप्ट है और इस कॉन्सेप्ट का कोई थंब रूल नहीं है। देखो मान लीजिए कि आप सिग्नल के ऊपर खड़े हो, रेड लाइट है, और रेड लाइट का मतलब क्या है कि वो थंब रूल है, वो नियम है, वो कायदा है, वो कानून है कि जब तक रेड लाइट है आप क्रॉस नहीं कर सकते। आप करते हो या नहीं करते दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी, लेकिन कानून ये कहता है कि आप उसको क्रॉस नहीं कर सकते। क्यों? Because it's a thumb rule. बिल्कुल उस तरीके से moving average में ऐसा कोई थंब रूल नहीं है, आप किसी भी स्टॉक में लगा सकते हो, किसी भी टाइम फ्रेम में लगा सकते हो, कोई भी वैल्यू का लगा सकते हो, कोई मतलब हम डिबेट कर सकते हैं कि आपने जो लगाया ये सही है या गलत है, लेकिन इसका कोई एक कानून नहीं है।
और इसीलिए moving average में बहुत सारे लोग, अगर आप यूट्यूब में moving average सर्च करोगे आपको इतने लेक्चर्स मिलेंगे and you can say like हर एक लेक्चर सही है, कोई गलत नहीं है, क्योंकि moving average का कोई थंब रूल नहीं है। नाउ थंब रूल नहीं है, इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि हम कुछ भी करेंगे। तो moving average का one of the best use, देखो स्टेप बाय स्टेप जाते हैं। सबसे पहले अगर हम देखें moving average का वन ऑफ द फर्स्ट इस्तेमाल जो आपको करना चाहिए that is selecting a stock. Alright, अब स्टॉक सिलेक्शन कैसे करेंगे? देखो इस दुनिया में जितने भी ट्रेडर्स हैं, इवन आप भी मैं भी, हम सारे लोग एक चीज़ के ऊपर हम कन्विंस है, इसके ऊपर कोई डिबेट नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, कोई क्वेरी नहीं है, वो ये है कि हम सारे लोग stock market में एक ही चीज़ करना चाहते हैं, that is called a trend trading. Right, just write agree in a comment section. Alright, again I request all of you just write agree in a comment section. हम सारे लोग क्या करना चाहते हैं? Trend trading. अब ट्रेंड ट्रेडिंग करने के लिए one of the best thing which you can use, आप इस्तेमाल कर सकते हो किसी भी लैगिंग इंडिकेटर का। कोई भी लैगिंग इंडिकेटर आप लगा दीजिए, लैगिंग इंडिकेटर आपको ट्रेंड ट्रेडिंग में मदद करेगा। फाइन। अब लैगिंग इंडिकेटर में one of the very very famous कौन है, वो है moving average. Alright, now moving average में प्रॉब्लम क्या है आपका, यहाँ पे कोई थंब रूल यहाँ पे नहीं है, दैट्स एब्सोल्युटली फाइन। अब बिकॉज यहाँ पे कोई थंब रूल नहीं है, you can make your own principles. आप अपने खुद के आप यहाँ पे प्रिंसिपल्स आप यहाँ पे बना सकते हो। ऑलराइट, अब ये प्रिंसिपल्स क्या है, तो मैंने कुछ प्रिंसिपल्स जो बना के रखे हैं वो मैं यहाँ पे आपके साथ में शेयर करता हूँ। So let me just you know, अब ये देखो, ये जो पीडीएफ जो मैं यहाँ पे बना रहा हूँ ना, you can get this PDF, लेकिन ये पीडीएफ मैं तब आपके साथ शेयर करूँगा जब ये पूरा की पूरा जो मेरा ये एक सीरीज जो चल रहा है swing trading का, ये पूरा हो जाए। उसके बाद शांति से अच्छे से मैं बनाऊंगा, बहुत ही प्रिसाइजली मैं बताऊंगा, बिकॉज ये माइंड नोट है। अब माइंड नोट में होता क्या है कि आपको शायद इतना क्लैरिटी ना मिले, तो इसको एक ब्लॉग फॉर्म में या एक यू नो एक रीडेबल बुक के फॉर्मेट में I am going to share this PDF. लेकिन उसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा, ये जो मेरा व्हाट्सअप नंबर है आपको दिख रहा होगा ना, यहाँ पे कहीं पे दिख रहा होगा, ऑलराइट। तो इस व्हाट्सअप नंबर के ऊपर आप ज्वाइन करके मैसेज भेज दीजिए एंड ओवर देयर जब भी ये रेडी होगा, इसके अलावा केस स्टडीज बहुत सारी चीज़ें I am going to share with all of you, लेकिन उसके लिए आपको इस नंबर के ऊपर ज्वाइन लिख के आपको यहाँ पे मुझे भेजना पड़ेगा। So let's come back to today's session. आज का जो सेशन है दैट इज फोर्टीन अप्रैल वाला सेशन। अब यहाँ पे आई वुड से प्रिंसिपल्स, यहाँ पे अगर मैं इसको कहूँ कि मैं प्रिंसिपल्स मेरे लिए क्या हो सकते हैं, तो सबसे पहले I try to use it ना। अच्छा, let's write for script selection. Script selection के लिए मेरे प्रिंसिपल्स क्या हैं, सबसे पहले मैं इसको डेली के टाइम फ्रेम में मैं इस्तेमाल करूंगा। My purpose was be to you know trade big swing. Alright, मुझे क्या चाहिए, मुझे यहाँ पे लेट्स से मुझे यहाँ पे बड़े स्विंग्स में ही ट्रेड करना है, इसके लिए मैं सिर्फ और सिर्फ बड़े स्विंग को मैं यहाँ पे देखूंगा। मैं इसको मैं हाईलाइट कर दूँ सो दैट थोड़े से आप और मैं हम दोनों डिस्ट्रैक्ट ना हो जाए। Alright, so my purpose that is only and only big swing. अब मैं यहाँ पे ये देखने की कोशिश करूंगा कि जो मेरा एम ए है ये मेरा स्मूथ होना चाहिए। ऑलराइट, एंड दूसरा जो एम ए के जो स्विंग्स हैं, ऑलराइट, ये अपने आप में बड़े साइज के होने चाहिए। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा, ध्यान से आप देखिए कि मैं डेली के टाइम फ्रेम में इस्तेमाल करूंगा। ये किस चीज़ के लिए मैं बता रहा हूँ, ये मैं स्क्रिप्ट सिलेक्शन के लिए बता रहा हूँ, क्योंकि स्क्रिप्ट सिलेक्शन सबसे इंपॉर्टेंट काम है, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है। आई बिलीव दैट हमें stock market में एक चीज़ में सबसे ज़्यादा अपनी एनर्जी स्पेंड करनी चाहिए, that is 90% of your energy should go into script selection. और ये डेली का रूटीन नहीं होना चाहिए, ये शुड बी, ये आपका वंस इन अ लाइफ, मतलब जीवन में एक बार एक अच्छा स्टॉक ले लिया, फिनिश। जब तक वो स्टॉक आपको रिटर्न दे रहा है तब तक आपको उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल इस तरीके से एक बार स्क्रिप्ट सिलेक्शन के ऊपर मेहनत करनी है। तो स्क्रिप्ट सिलेक्शन में क्या करेंगे, डेली का टाइम फ्रेम बड़ा स्विंग चाहिए, एमए मेरा स्मूथ चाहिए और एमए के जो स्विंग्स है ये मुझे बड़े चाहिए। तो इसकी हम CaseStudy हम यहाँ पे लेते हैं। अब जैसे अगर आप nifty को देखो, ऑलराइट, देखो consolidation and trend, they are this are the two parts, alright. अब देखो अगर आप ये देखोगे, जैसे stock market में हम कहते हैं कि stock market में जो प्राइस एक्शन होता है, ऑलराइट, इसमें दो चीज़ें होती है, एक है stock market में आपका ट्रेंड एंड दूसरा stock market का जो प्राइस एक्शन है वो आपको बताता है कंसोलिडेशन। ऑलराइट, कंसोलिडेशन आगे चल के फिर दो पार्ट के अंदर डिवाइड होता है, इसके ऊपर अभी हम नहीं जाते, इसको हम साइड में छोड़ देते हैं। लेकिन जो आपका ट्रेंड है फिर ये अगेन आगे जाके दो पार्ट के अंदर डिवाइड होता है, एक है आपका अप ट्रेंड एंड दूसरा है आपका डाउन ट्रेंड। ऑलराइट, अब ये चीज़ को जो मैं अभी मैं कह रहा हूँ ना, ध्यान से आप सुनिएगा। <clears throat> देखो हम सारे लोग, मतलब इस दुनिया में हर एक लोग इस बात से कन्विंस है कि stock market जब गिरता है ना, धड़ाम से गिरता है, एकदम से दब करके गिर जाता है, ऑलराइट। लेकिन we also convince in a way that कि stock market जब बुलिश होगा ना तो धीरे धीरे रोते रोते यू नो मर मरा के पचासों तरीके के ब्रेकआउट, पचासों तरीके के ब्रेकडाउन, फेक कंफर्मेशन दे के देगा। Alright, so you need to understand कि stock market में जो प्राइस एक्शन है यानी जो आपका ट्रेंड है, ऑलराइट, इसको दो पार्ट में डिवाइड किया है, that is up trend and down trend. और इसलिए अब यहाँ पे ध्यान से सुनिए, we know that down trend is highly aggressive, ये बहुत ही स्पीड से आता है, ऑलराइट, और अप ट्रेंड जो होता है ये थोड़ा सा स्लो होता है। ये इस चीज के ऊपर we are all convince, alright, just write you know C O N convince का just write C O N in a comment section, जिससे मुझे पता चले कि आप भी इस बात से कन्विंस हो, क्योंकि ये एक यूनिवर्सली एक्सेप्टेड चीज़ है एंड इसके एविडेंस एक नहीं हजारों हैं। ऑलराइट, तो इस दुनिया में ऐसा कोई भी नहीं होगा जो ये नहीं, जैसे हम देख रहे हैं कल हो सकता है कि nifty गैप डाउन खुले। अब आपको याद है कि nifty आखिरी बार गैप अप कब खुला था? अगर आप मान लीजिए कि if you are into a data analysis, जैसे मैं डेटा एनालिसिस में बहुत करता हूँ, if you are going to a data analysis, तो डेटा एनालिसिस में हम ये भी देखते हैं कि यू नो प्राइस किस तरीके से बिहेव करता है। तो the number of gap ups are always less, alright, और you can say like half compare to the gap down. अब गैप अप जो होते हैं ना वो छोटे होते हैं, 25 30 पॉइंट 40 50 पॉइंट के, लेकिन गैप डाउन 50 पॉइंट 100 पॉइंट 200 पॉइंट, ऑलराइट, क्योंकि <clears throat> अच्छी बातों से जनरली लोग खुश नहीं होते, लेकिन जैसे हमारी सोसाइटी में होता है ना, कोई अगर किसी की तारीफ कर रहा है ना तो दो लोग खड़े होंगे, लेकिन अगर कोई झगड़ा कर रहा है, कुछ हो गया, कोई हादसा हो गया, यू नो कोई दो व्यक्ति चिल्ला के बात कर रहा है तो पूरा गांव जमा हो जाएगा। तो ये एक ह्यूमन साइकोलॉजी है, इसीलिए you know when the market falls, gap down जो होते हैं वो ऑलवेज वाइड होते हैं। Now because the gap downs are wide, alright, the strategy which works in a gap up और in a bullish market that is less going to work in a bearish market. इसीलिए आपको जीवन में याद रखना पड़ेगा, मैंने क्यों कहा स्क्रिप्ट सिलेक्शन इज इंपॉर्टेंट, क्योंकि जो रूल्स, जो फॉर्मूला, जो प्रिंसिपल्स, जो कॉन्सेप्ट, जो थियरीज, जो आपके एक्सपीरियंस, जो आपकी एक्सपर्टीज हैं, that will be different when it is a bullish market, when it is a bearish market. Just write 100 in a comment section अगर आपको लगता है कि जो मैं कह रहा हूँ ये 100% सही बात है। अगर आप इस बात से एग्री करते हो then just write 100%। <coughs> थोड़ा सा वापस से मुझे सर्दी कफ हो गया है। जो लोग मुझे कई समय से जानते हैं वो जानते हैं कि uh, कुछ समय पहले मैं बहुत सारा कफ से मैं परेशान हो रहा था, लेकिन फिर वापस से यू नो uh, जिस तरीके से वापस से वेदर ने करवट ली, वापस से ये जो मेरी uh, सर्दी खांसी है ये भी आ चुकी है। बट एनीवे anyway, ये जो uh, सर्दी खांसी है ये हमारे स्पिरिट को, ये हमारी एनर्जी को रोक नहीं पाएगी। सो, यहाँ पे माई मेन मेजर इंटेंशन वाज कि जब भी stock market में कोई भी जो स्टॉक बुलिश हो या बेरिश हो उसको साइड में छोड़ देते हैं, लेकिन जब भी stock market में एक बहुत ही अच्छा प्राइस एक्शन है, जैसे अगर आप यहाँ पे देखोगे तो nifty ने यहाँ पे 18,800 से यहाँ तक नॉन स्टॉप एक बुल मोमेंटम दिया, which is let's say twenty you know one thousand nine hundred. Alright, तो मेरा इंटेंशन ये है कि जब मार्केट में ट्रेंड अवेलेबल होना तो उस समय मुझे यहाँ पे बहुत ही अच्छा यहाँ पे ट्रेड मिलना चाहिए। ऑलराइट, मैं यहाँ पे मतलब देखो जब मार्केट में कोई यू नो ट्रेंड नहीं है, कंसोलिडेशन है और उस समय में पैसा बनाओ, दैट्स वेरी ऑब्वियस। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम तब आता है कि जब मार्केट में पैसा बन रहा है उस समय मैं नहीं बना रहा हूँ, that is the worst thing. Alright alright, थोड़ी सी सर्दी खांसी वापस से बढ़ रही है। एनीवे, सो यहाँ पे जब stock market में पैसा बन रहा है उस समय मेरा जो इंडिकेटर है ये मुझे गलत सिग्नल नहीं देना चाहिए, and that is what my first intention is. Now I request all of you just practice this करने के लिए। आज का सेशन में एक तरीके का एक लेक्चर के तौर पे मैं कर सकता था, जहाँ पे मैं अपनी बात आपको मैं बता के मैं चला जाऊँ और फिर आप प्रैक्टिस करो या ना करो। लेकिन आज मैं चाहता हूँ, क्योंकि एक तो सबसे पहले ये मेरा लास्ट सुपर संडे है, क्योंकि अगले हफ्ते से मैं अहमदाबाद का मेरा पाँच दिन का जो सेशन है, सॉरी मेरी पाँच दिन की जो जर्नी है वो शुरू रही है, और इस पाँच दिन के अंदर मैं लाइव ट्रेड करके मैं अहमदाबाद के मेरे लेक्चर्स के अंदर मैं बताने वाला हूँ। सारी वहाँ पे जो तैयारी है वो हो चुकी है। तो अगले संडे मैं अवेलेबल नहीं रहूँगा, so this is last Sunday for me. उसके बाद एक ब्रेक लेंगे, उसके बाद हम फिर से ये सीरीज को जो है वो शुरू करेंगे। So this session I want you to practice with me, मेरे साथ प्रैक्टिस करो, नोट्स बनाओ, लिखो। तो यहाँ पे आपके सामने एक चार्ट में।
कमेंट में लिखो आपको चार्ट में क्या दिख रहा है, स्विंग्स बड़े दिख रहे हैं, छोटे दिख रहे हैं, अ, इसके अंदर आपको, अ, यू नो, अ, बड़े ट्रेड मिल सकते हैं या नहीं, एंट्री एग्जिट आपको पैसी मिल रही है, स्टॉक के बारे में आप क्या देखते हो, स्विंग को थोड़ा सा सर्च करने की कोशिश करो, स्विंग के ऊपर थोड़ा सा एनालिसिस करने की कोशिश करो। और यही मैं चाहता हूं कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको एक्चुअल में क्या दिख रहा है। Satishta ji, it is not about sound, मैं ये कह रहा हूँ कि आपको चार्ट के अंदर दिख क्या रहा है। टिप्स एंड ट्रिक्स वाले भाई साहब, मैं ये कह रहा हूँ कि what you are looking in a chart, आपको क्या दिख रहा है चार्ट में। ऑलराइट, प्राइस एक्शन आप देखो, स्विंग्स आप देखो, moving average के बाद आप, आप यहाँ पे थोड़ा सा एनालिसिस करो, क्योंकि ये जो चार्ट है शायद आप में से कुछ लोग को ये चार्ट शायद समझ में ना आए या आपको शायद ये भी क्लियर ना हो कि मैं क्या कहने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। But please do the practice with me, मैं चाहता हूँ कि मेरे साथ थोड़ी सी प्रैक्टिस आप यहाँ पे करो। Alright, so I am, I am giving you last ten seconds. Alright, quickly comment में लिखो कि आपको इसमें क्या दिख रहा है, आप इस चार्ट में क्या देख रहे हो, क्या एनालिसिस कर रहे हो, क्या समझ में आ रहा है, please let me know everyone. <clears throat> Alright, I am waiting for your reply. Chart में कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कुछ दिख नहीं रहा है। ऑलराइट, कोई क्लैरिटी नहीं है। ऑलराइट, चलो मैं थोड़ा सा मैं शुरू कर देता हूँ, फिर आगे फिर और एक मैं आपको CaseStudy में दूंगा। देखो सबसे पहले आ, मेरे लिए इंपॉर्टेंट ये होता है कि ये जो स्विंग है ना, ये देखो यहाँ से लेके यहाँ तक, ये जिगजैग को अभी देखो अपने मन मर्जी से कुछ भी हम यहाँ पे नहीं करते हैं। अभी जो हमारी जो इंडिकेटर है, ऑलराइट, जो हमको जो बता रहा है उसको ही इंडिकेटर को as it is in its natural form हम यहाँ पे अंडरस्टैंड करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। Alright, so let me just try to <clears throat> <clears throat> देखो ये जो स्टॉक है, सबसे पहले जो इसकी जो swing size, if you can see this, ये वाला स्विंग साइज और ये वाला स्विंग साइज। नाउ आपके मन में शायद ये सवाल होगा कि what do I mean by swing size. तो देखो स्विंग साइज से मतलब यह है कि जो एक स्विंग के अंदर जो आपका हाईएस्ट हाई पॉइंट है, एक स्विंग के अंदर जो आपका लोएस्ट लो पॉइंट है, इसके बीच का जो डिफरेंस है, ऑलराइट, इसके बीच का जो डिफरेंस है इसको आप दो तरीके से देख सकते हो, in terms of points, alright, और दूसरा जो है इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज। अब मैं जो है मैं ऑलवेज मैं परसेंटेज के फॉर्म में मैं पहले देखता हूँ। देखो दोनों देखना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मैं परसेंटेज देखूँ, नहीं, दोनों देखना पड़ेगा। क्योंकि मान लीजिए if I look at the percentage, तो ये जो स्विंग साइज है which is approximately 16.54% and ये जो स्विंग साइज है दैट इज 18.78%। ऑलराइट, यहाँ तक क्लियर है। तो ये जो स्टॉक है which is your Bajaj Finance, इसके अंदर हमने दो बड़े स्विंग्स हमने यहाँ पे देखे जिसकी size it was 16 and 18%। Alright, अब यहाँ पे randomly let me just try to take any other chart, for example IT वाला, क्योंकि अभी आईटी गिर रहा था ना नीचे। ऑलराइट, सो लेट्स सी। तो अब यहाँ पे if you can just look at this stock which is called HCL Tech, अब इसमें मैं दो बड़े स्विंग, ऑलराइट, दो बड़े स्विंग अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ, ये वाले दो बड़े swing which is on a buy side, alright, and recently ये जो स्विंग बना that is on a sell side. Alright, अब यहाँ पे मुझे क्या समझ में आया, if can just look at this, कि ये वाला जो स्विंग, ये वाला जो स्विंग और ये वाला, दिस वाला स्विंग विच इज 20.73%, <clears throat> ये वाला स्विंग इट इज 19.77% और ये वाला स्विंग विच इज 10.19%। ऑलराइट, तो यहाँ से मुझे इस स्टॉक के अंदर ये समझ में आया था कि जो स्विंग्स हैं, ऑलराइट, इसकी जो साइज है ये 20% के आसपास यहाँ पे दिख रही है। बजाज में द साइज वाज ऑलमोस्ट 16%, अब यहाँ पे 20%। तो देखो anything which is more than 10% it is always great. क्यों? क्योंकि stock market का ये एक नियम है कि जो आपको दिख रहा है, अब आप में से कुछ लोग कहेंगे कि सर ये लो हाई होने के बाद तो आप बड़े आराम से बना सकते हैं, दैट इज ट्रू। तो हम यहाँ पे यही स्टडी कर रहे हैं कि बनने के बाद ये कितना बड़ा बनता है, <clears throat> हम यहाँ पे कोई प्रेडिक्शन नहीं कर रहे। <clears throat> सो, अगर ये 20% का जो मेरा स्विंग है तो there is a huge chances कि मैं कम से कम 10% तो मैं कमा पाऊँ। Alright, now the next important thing, अब ये हमने स्विंग देखे, नाउ कि अगर मैं moving average लगा देता, जैसे यहाँ से <clears throat> ये अगर मैं moving average लगा दूं तो moving average मुझे कितना प्रॉफिट देता है, तो if you can see this 26.90% का ये मुझे प्राइस एक्शन मिला इन HCL Tech। Now इससे बढ़िया प्राइस एक्शन क्या हो सकता है? ऑलराइट, सो अगर मुझे किसी स्टॉक में बड़े स्विंग्स मिलते हैं, ऑलराइट, हमने यहाँ पे क्या देखा कि मुझे क्या चाहिए, मुझे बड़े स्विंग चाहिए। ऑलराइट, मुझे प्राइस एक्शन के भी बड़े स्विंग चाहिए और मुझे moving average के भी बड़े स्विंग चाहिए। अगर मुझे ये मिलते हैं तो आई विल बी वेरी हैप्पी, और वही हमने यहाँ पे देखा। तो हमें ये सबसे पहले स्क्रिप्ट सिलेक्शन के अंदर आपका ये क्राइटेरिया होना चाहिए कि क्या मेरे स्टॉक जो है वो बड़े स्विंग दे रहे हैं। अब देखो जैसे एक एग्जाम्पल मैं लेता हूँ, ये जो आपका स्टॉक है ना ये है शिप्ला। ऑलराइट, अब ये शिप्ला में आप देखोगे तो मैं स्टेप बाय स्टेप में आपको जाता हूँ।
सबसे पहले ये वाला एक आपका बाई वाला स्विंग। अब देखो इसकी जो साइज है ना, ये पहले एक बार मुझे है ना स्टेप बाय स्टेप जाने दीजिए। So this is one, this is two, alright, so let's say this is my third, alright. फिर ये गिरावट वा, ये बाई वाला लेते हैं। So let me just plot all the swings first और उसके बाद मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि यहाँ पे in this particular stock what is the problem, alright, what is the problem. <clears throat> अब देखो ध्यान से देखो, देखो यहाँ पे स्विंग साइज 30.39%, यहाँ पे स्विंग साइज 9%, यहाँ पे 15%, यहाँ पे 12%, यहाँ पे 7% और यहाँ पे 15%। नाउ हमने तीन स्टॉक देखे, <clears throat> एक है बजाज फाइनेंस हमने देखा, फिर हमने एच सी एल टेक देखा, ऑलराइट। पहला हमने कौन सा देखा? पहला हमने देखा बजाज फाइनेंस, ऑलराइट। दूसरा हमने कौन सा देखा? एच सी एल टेक। और तीसरा हम यहाँ पे कौन सा देख रहे हैं? सिप्ला। अब मुझे बताओ कि तीनों में से आपको सबसे बेहतरीन स्विंग कौन से स्टॉक के लगे? हमने बजाज फाइनेंस देखा, एच सी एल देखा और हमने सिप्ला देखा। तो ये तीनों में से सबसे बेहतरीन स्विंग्स आपको कौन से स्टॉक के लगे? Please write in a comment section. Satish ji zigzag and tips and tricks वाले भाई साहब moving average, यस हम ये दो चीज़ के ऊपर ही दिख रहे हैं। हमें क्या चाहिए? एक कैंडलस्टिक, एक जिगजैग और एक आपका moving average, बस ये तीन चीज़ लगा लिया ना, आपका काम यहाँ पे हो गया। <clears throat> सो, यहाँ पे मेरा क्वेश्चन बहुत सिंपल था कि ये तीन स्टॉक में से सबसे बड़े स्विंग आपको कौन से स्टॉक के लगे? इफ यू आस्क मी, आपके आंसर्स भी वैसे सही हैं। If you ask me, H C L ने जो स्विंग्स हैं वो सबसे बड़े दिए, तो एच सी एल पहला नंबर हो गया, बजाज फाइनेंस ये दूसरा नंबर हो गया, एंड सिप्ला जो है ये तीसरा नंबर हो गया। लेकिन अगर आप मुझसे पूछे तो I will not trade in Cipla. क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो स्विंग्स थे दे आर मोर क्लियर। अब यहाँ पे आप देखोगे तो सबसे पहले ये जो स्विंग के जो साइजेस हैं, देखो वहाँ पे 16%, 20%, अब यहाँ पे देखो सारे के सारे जो स्विंग साइज है ये छोटे छोटे हो गए। This are the small swings, alright. अब मान लीजिए कि तीन परसेंट, ये सात परसेंट है, सात परसेंट है, इसका मतलब मैं कमा पाऊंगा साढ़े तीन परसेंट, क्योंकि इससे ज़्यादा मैं उम्मीद नहीं रखूंगा। अब आप यहाँ पे देखोगे <clears throat> ये वाला जो पर्टिकुलर स्विंग है यहाँ पे, अब इस स्विंग के अंदर जो मेजर प्राइस एक्शन हुआ है that is because of the gap up. ये मेजर प्राइस एक्शन हुआ that is because of the gap up. तो देखो stock market में एक चीज़ जिसकी मैं हमेशा थोड़ी सी मैं निंदा करता हूँ, जो चीज़ stock market में आपके प्रॉफिट को खा जाती है। देखो आप में से बहुत सारे लोग ये कंप्लेन करते हैं कि सर ये जो इमोशन है ये हमारे दुश्मन है, हम परफेक्ट एंट्री नहीं ले पाते, परफेक्ट एग्जिट नहीं ले पाते, बहुत सारी चीज़ें हम you know सुनते हैं, इवन आप भी इस तरीके के मैसेजेस मुझे भेजते हैं। नाउ आई वुड से आपके मेजॉरिटी ऑफ प्रॉब्लम्स हैं उसका एक जो जड़, उसकी जो रूट है वो है आपके गैप।
किसी भी स्टॉक, चाहे वो इंडेक्स हो, चाहे वो स्टॉक हो, चाहे वो गोल्ड कमोडिटी कोई भी हो, जो गैप है ये अपने आप में बहुत ही ख़राब है। बिकॉज गैप यानी क्या, एक जहाँ पे आप छोड़ के चले गए, दूसरे दिन जहाँ पे आप खुले, उसके बीच का जो डिफरेंस है जिसको हम गैप कहते हैं। अब गैप से प्रॉब्लम क्या है कि even if you have the knowledge, you don't have ability and you don't have permission to execute your information. जैसे मान लीजिए कि आज सुबह ये ईरान में, गाजा में, ईरान में और इसराइल में जो हुआ, अब मान लीजिए कि मैं इस इस दुर्घटना को ध्यान में रख के मैं कोई शॉर्ट की पोजीशन में क्रिएट करना चाहता हूँ, मैं कोई लॉन्ग की पोजीशन को क्रिएट करना चाहता हूँ, लेकिन ये मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा। तो जो गैप अप एंड जो गैप अप गैप डाउन जो है, ये बेसिकली एक तरीके का एक it's is it is like a Hitler शाही जो हमारे ऊपर थोपी जाती है कि हम चाहकर भी इसमें कुछ नहीं कर सकते। So we need to understand, आपको ऐसे स्टॉक से दूर रहना चाहिए जो फ्रीक्वेंट गैप्स देते हो। जैसे मान लीजिए if you look in nifty, gaps आपको मिलेंगे, ऑलराइट। अगर आप stocks में जाओ तो stocks like S B I, stock like H D F C bank, stock like you know आपके you know ये फाइनेंस वाली जो कंपनी है, इसमें गैप्स जनरली कम देखने को मिलते हैं। फार्मा वाले में गैप ज़्यादा मिलेंगे, मीडिया वाले में ज़्यादा मिलेंगे, एनर्जी वाले जो स्टॉक है, जो जैसे आपकी गैस वाले जो स्टॉक है B P C L, I O C, इसमें आपको गैप ज़्यादा मिलेंगे। तो you know my intention to tell you is कि आपको सबसे पहले स्क्रिप्ट सिलेक्शन में देखना चाहिए कि ऐसे स्विंग्स जो हो रहे हैं बिकॉज ऑफ द गैप, उससे आपको दूर रहना चाहिए। अब गैप के साथ साथ आप देखो बहुत सारे क्लाइंट्स मुझे ये मैसेज करते हैं कि सर ये स्टॉक कैसा है, ये स्टॉक कैसा है। तो ऐसे स्टॉक के जिसके अंदर जो सर्किट लगती हो, ऑलराइट, ये बायर सर्किट लगे या सेलर सर्किट लगे, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जो सर्किट वाले स्टॉक है उससे दूर रहना चाहिए, क्योंकि सर्किट लग जाएगा तो आप कोई एक्शन नहीं ले पाओगे। तो देखो जहाँ पे हम एक्शन नहीं ले पाते हैं इस तरीके के स्टॉक से दूर रहना चाहिए। If I come back to this stock which is called Cipla, तो इस तरीके के स्टॉक में व्हेन यू नो दैट कि जब भी बड़ा प्राइस एक्शन होता है, यानी जब भी कोई एक ट्रेंड आता है, तो या तो गैप के कारण आ रहा है या इस तरीके के बड़े कैंडल स्टिक के कारण आ रहा है, उस स्टॉक को ही छोड़ दीजिए, क्योंकि इस स्टॉक में आप चाहे उतने फिल्टर्स लगा दो, इंडिकेटर्स लगा दो, अपना एक्सपीरियंस लगा दो, पैसे नहीं कमा पाओगे। ऑलराइट, सो मेरा एक सीधा नियम है कि जिस गली में जाना नहीं उसका पता पूछना नहीं। तो इस तरीके के स्टॉक में जब मैं जानता हूं कि मुझे जाना नहीं तो इसके ऊपर मेहनत ही नहीं करनी, सिंपली स्किप करो। हम सारे लोग कहते हैं ना कि stock market में इतने सारे स्टॉक हैं, तो जिस स्टॉक में आपको लग रहा है कि इस, इस इसमें पैसा नहीं बन सकता है तो उसको स्किप करो। तो हम यहाँ पे यू नो स्क्रिप्ट सिलेक्शन में यहाँ पे एक नियम बनाते हैं कि हम कौन से स्टॉक को स्किप करेंगे। तो ऐसे स्टॉक की जिसमें गैप ज़्यादा होते हो और एक कोई भी गैप बनते हो उसको हमें स्किप करना है। दूसरा, जहाँ पे सर्किट लगते हो ऐसे स्टॉक को हमें स्किप करना है। आ, हम ट्रेंड ट्रेडर्स हैं तो कंसोलिडेशन जिस स्टॉक में हो उसको हमें स्किप करना है। ऑलराइट, तो ये सारे, अच्छा फिर मान लीजिए कि बिग कैंडल्स बनते हो, ऑलराइट, जैसे अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये है आपकी बड़ी कैंडल्स। ऑलराइट, देखो यहाँ पे ये है आपका बड़ा कैंडल, ऑलराइट, यहाँ पे ये है आपका बड़ा कैंडल। तो जो प्राइस एक्शन बड़े कैंडल्स के द्वारा होते हैं उससे हमें दूर रहना। एक स्टॉक मैं आपके साथ शेयर करता हूँ जिसका नाम है इन्फोसिस। ऑलराइट, अगर आप इफ, इस इन्फोसिस को ध्यान से देखोगे तो इन्फोसिस के अंदर जितने भी स्विंग्स आपके बनते हैं उस स्विंग में बहुत ही बड़ा योगदान होता है आपके गैप का एंड बड़े कैंडल स्टिक का। Just look at this, alright, just look at this. अगर आप यहाँ पे देखो इस जगह पे, let me just plot this swing, alright. अब ये अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये जितना प्राइस एक्शन आया यहाँ से लेके यहाँ तक, ऑलराइट, इसमें से सिर्फ तीन कैंडल को अगर आप निकाल दो तो ये इसमें कोई प्राइस एक्शन आया ही नहीं, ऑलराइट। तो majority of price action happening because of a single candle. तो सिंगल परफॉर्मिंग कैंडल वाले जो स्टॉक है उससे भी दूर हो। इनफैक्ट आप यहाँ पे देख पाओगे इधर क्या है आपका गैप, ऑलराइट, आपका स्टॉक यहाँ पे क्या है, एक बड़ी कैंडल स्टिक आपको यहाँ पे बता रहा है, यहाँ पे बड़ी कैंडल स्टिक, यहाँ पे बड़ी कैंडल स्टिक, यहाँ पे बड़ी candle stick, alright, this is called a reverse candle stick. तो इस तरीके के चार्ट्स जहाँ पे आपके, you know, candle stick weird तरीके से बन रहे हो, फ्रीक्वेंट रिवर्सल कैंडल बन रहे हो, उससे दूर रहना चाहिए। Alright, is it clear? Just write clear in a comment section. यहाँ तक जो मैंने आपके साथ शेयर किया, is it clear to all of you? Alright, चलो एक काम करता हूँ, by the time you are writing clear, एक मैं एक चार्ट ओपन करता हूँ, ऑलराइट, और ये जो चार्ट है ये मैं थोड़ा सा मैं सोच समझ के मैं आपके साथ में ओपन करता हूँ। अब मुझे आप बताओ कि इस तरीके के स्टॉक में, देखो स्टॉक का नाम अगर आप देखने जाओगे ना तो स्टॉक के नाम में आपको दिक्कत आएगी। तो मैं क्या करता हूँ, मैं एक काम करता हूँ, let me just try to open you a stock, alright, इसके अंदर आपको प्रैक्टिस करनी है अभी, ऑलराइट, लेकिन मैं क्या करूँगा, एक स्मार्टनेस मैं भी इस्तेमाल करूँगा। ये स्मार्टनेस ये होगी that I am going to hide the name of that stock. Stock का नाम हम भूल जाते हैं, और फिर आपको अभी मुझे कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बताना है कि इस ये चार्ट में आपको दिख क्या रहा है, ऑलराइट, क्या आप यहाँ पे ट्रेड करोगे? That is my very very important question, alright. क्या इस स्टॉक के अंदर हमें ट्रेड करना चाहिए, इन्वेस्ट करना चाहिए, स्विंग साइज कैसे बन रहे हैं, कैंडल स्टिक के अंदर आपको कुछ यहाँ पे कुछ डिफरेंट कुछ आपको दिख रहा है जो हम nifty बैंक nifty में देखते हैं या किसी stocks में देखते हैं, उसके अलावा क्या यहाँ पे कोई कैंडल स्टिक के जो कंपोजिशन है इसमें कुछ आपको अलग कुछ दिख रहा है? क्या यहाँ पे कुछ अलग चीज़ आप यहाँ पे समझ पा रहे हो क्या?
Can you please help in a comment section? ये CaseStudy है, ये आपके लिए है। ऑलराइट, मैं चाहता हूँ कि इसकी प्रैक्टिस यहीं पे हम करते हैं, आप और हम साथ में मिलकर करते हैं। कैंडलस्टिक कैसे दिख रहे हैं, स्विंग्स कैसे दिख रहे हैं, moving average आपको कुछ सिग्नल दे पा रही या नहीं दे पा रही। Alright, can you please write in a comment section, आपके ऑब्जर्वेशन बताओ मुझे। Can you please comment your observation in this particular chart? Pallavi ji आप नो लिखा, आपने नो किस बात का लिखा मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। अ, केतन जी वॉइस में शायद हो सकता है बीच में कुछ ग्लिच हो, but now it's fine. So please comment in a comment section कि आपको इसमें दिख क्या रहा है। ओके, ये टिप्स एंड ट्रिक्स वाले भाई साहब जो है वो कह रहे हैं कि स्विंग्स बड़े दिख रहे हैं। ऑलराइट, वेरी गुड। <clears throat> और आपको क्या दिख रहा है केतन जी? मैं नहीं समझ पा रहा हूँ आपने क्या लिखा। स्टॉक का नाम इंपॉर्टेंट है ही नहीं, आप क्यों स्टॉक के नाम पे जाते हो? स्टॉक के नाम में कोई लेना देना है ही नहीं। सैन वाले भाई साहब लिखते हैं कि ट्रेडेबल है। ऑलराइट, सैन वाले भाई साहब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि अगर ये ट्रेडेबल है तो आपकी रीज़न क्या है, आप इसमें क्यों ट्रेड करना चाहते हो, आपके ऑब्जर्वेशन क्या है? ओके, टिप्स वाले भाई साहब लिखते हैं कि M A is not giving clear idea. Very good, but आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि एम ए क्लियर आइडिया नहीं दे रहा है? आपके ऑब्जर्वेशन लिखो। देखो आपके कंक्लूजन है दैट इज फाइन, लेकिन आपके ऑब्जर्वेशन इज इक्वली इंपॉर्टेंट। मैं आपके ऑब्जर्वेशन भी जानना चाहता हूँ कि आप जिस कमेंट पे आए हो वो क्यों आए हो। अब यहाँ पे जयंती जी लिखते हैं कि 440 पे बाई करो। अब 440 पे बाई करने का लॉजिक भी बता दीजिए। ऑलराइट, वेरी गुड, आपने जो कहा दैट इज फाइन, लेकिन आपके लॉजिक भी बताइए। अ, सतीश चाली जी लिखते हैं कि यहाँ पे ट्रेंड नहीं है। अच्छा, ऐसा क्यों आपको लगा कि ट्रेंड नहीं है? आप ये कंक्लूजन के ऊपर आए कि यहाँ पे ट्रेंड नहीं है, बट आपने ये, अ, मतलब what is your observation? Tips and tricks वाले भाई साहब ने लिखा कि बड़ी कैंडल ज़्यादा है। वेरी गुड, सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पे थम्स अप देना चाहूँगा क्योंकि, अ, यू नो फाइनली हाँ आपने, अ, वो जवाब दिया जो मैं सुनना चाहता था। Alright, so great, I am very happy for you कि एटलीस्ट आपने फाइनली वो लिखा कि जो मैं सुनना चाहता था। मैं इतनी देर से जो मैं पूछ रहा था कि आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, क्या दिख रहा है, तो फाइनली आपने मुझे बताया एंड उसके लिए can we have a big round of applause for you. ये टिप्स एंड ट्रिक्स वाले भाई साहब ये आपके लिए। Very good. Reversals has started with a higher high and lower low. Abhishek ji आपके लिए भी जोरदार तालियाँ। अ, रघु डॉली जी लिखते हैं बड़ी कैंडल है और गैप भी है। Very good, beautiful.
Uh, सैन जी लिखते हैं कि percentage of swing is proper, मतलब आपको लगता है कि जो स्विंग के जो साइजेस हैं वो बराबर हैं, इसके लिए आप इसमें, अ, यू नो एंट्री या ट्रेड ले सकते हो। सैन जी wonderful, take my thumbs up, wonderful wonderful. आप, आपके जो भी हैं ये, ये take my thumbs up, wonderful. Uh, big gaps are more Satish ji, very good. Uh, buy after the swing high of 440। Jayanti ji very good, thank you so much. Ketan ji लिखते हैं डबल बॉटम है। अ, पल्लवी जी लिखते हैं कि रेड कैंडल्स ज़्यादा है, वेरी गुड, ऑलराइट वंडरफुल। सबसे पहले तो, अ, आप सभी को मेरे तरफ से ऑलराइट, सो पहले तो मुझे ये बताइए कि ये अभी जो हमने एक एक्सरसाइज किया, इस तरीके के एक्सरसाइज करने में आप इंटरेस्टेड हो या नहीं? तो थोड़ा सा और इस तरीके का इंटरेक्शन होगा ना, ट्रस्ट मी मुझे तो मज़ा आएगा। ऑलराइट, लेकिन क्या आपको भी मज़ा आएगा? If yes then do let me know, क्योंकि अगर आप इस तरीके के यू नो, uh, एक्सरसाइज यहाँ पे जो मैं कर रहा हूँ और करवा रहा हूँ इससे आप खुश हो, तो हम इस तरीके के एक्सरसाइज हम और भी आगे हम यहाँ पे करेंगे। ऑलराइट, वंडरफुल वंडरफुल। चलो तो मैं आपको कुछ मेरे ऑब्जर्वेशन जो है वो मैं बता दूं। अब जैसे स्टॉक का नाम तो ये हमारे जो भाई साहब हैं इन्होंने, अ, अभी किसने, अ, एक नाम तो दे ही दिया था। Alright, so the name of that stock is ITC. Alright, अब ये आईटीसी स्टॉक के ऊपर हम डिस्कशन कर रहे हैं। अब यहाँ पे थोड़ी सी मैं आपको अपने ऑब्जर्वेशंस में बता दूं, फिर आप इसके ऊपर आप अपना इवैल्यूएशन करो। सबसे पहले अगर ये पूरा चार्ट देखोगे, ऑलराइट, तो मैं कैसे देखता हूँ ये थोड़ा सा आप ध्यान से देख लीजिए। ऑलराइट, मैं ऑलवेज ये देखता हूँ कि देखो प्राइस शुरू हुआ यहाँ से, ऑलराइट, मेरा चार्ट शुरू हुआ कहाँ पे, यहाँ पे। अ, ये लेफ्ट साइड आप देख सकते हो, यहाँ पे चार्ट यहाँ पे शुरू हुआ और यहाँ पे बंद हुआ। ऑलराइट, अब बिकॉज यहीं पे शुरू हुआ यहीं पे बंद हुआ, इसका मतलब ओवरऑल जो मेरा स्टॉक है ये एक रेंज के आसपास स्विंग कर रहा है। Alright, all of you just write Y one. Alright, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अगर आप ये ध्यान से देखोगे तो इस चार्ट में बहुत सारे स्विंग्स हैं। जैसे ये आपका पहला स्विंग, ये दूसरा स्विंग, ये तीसरा स्विंग, ये चौथा, पांचवा, छठा, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, टोटल सिक्सटीन स्विंग्स हैं हमारे पास। और ये सिक्सटीन में से सिर्फ और सिर्फ एक स्विंग, ये वाला जो है, ये वाला, दिस वन, सिर्फ ये एक ही है जो बड़ा स्विंग है, बाकी सारे के सारे छोटे स्विंग हैं। नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड कि अगर आपके स्टॉक के अंदर जो स्विंग साइज है अगर ये छोटी है तो प्रॉब्लम क्या है, आप वहाँ पे ट्रेंड ट्रेडिंग कर नहीं सकते। ट्रेंड ट्रेडिंग क्यों नहीं कर सकते? बिकॉज अगर आपके चार्ट में if the number of swings are high then naturally your number of trades will be high. Alright, and when your number of trades will be high, if you are not a pro trader, आप क्विक एंट्री क्विक एग्जिट नहीं कर पाओगे। ऑलराइट, हम सबकी देखो एक स्पीड, एक लिमिट होती है।
अगर आप हाईवे पे बाय रोड अगर आप जा रहे हो तो आपने देखा हो कुछ लोग बड़े तेज चलते हैं, कुछ लोग बड़े स्लो चलते हैं, कुछ लोग एवरेज स्पीड में चलते हैं। तो वो अपने स्वभाव के हिसाब से, तो कुछ लोगों का डिसीजन टेकिंग एबिलिटी बहुत तेज होता है, कुछ लोगों का स्लो होता है। Now it is again a matter of question for you to understand कि आप कौन से कैटेगरी के अंदर आते हो। मान लीजिए कि मैं एग्रेसिव ट्रेडर हूँ, ऑलराइट, अगर मैं एग्रेसिव ट्रेडर हूँ, मैं क्विक एंट्री मैं क्विक एग्जिट करूंगा ना, तो क्विक एंट्री क्विक एग्जिट वाले लोग कभी भी बड़े स्विंग के अंदर पैसा नहीं बना सकते। क्यों? क्योंकि बड़े स्विंग में एक चीज जो सबसे ज्यादा जरूरी है, दैट इज द पेशेंस, धीरज रखना, शांति रखना। ऑलराइट, प्रॉफिट आ रहा है तो प्रॉफिट को डाइजेस्ट करने की भी शक्ति चाहिए। Alright, just write agree in a comment section अगर आप मेरी बात से इत्तेफाक रखते हो। अब यहाँ पे जो क्विक एक्शन वाले जो लोग हैं ना, दे दना एकदम गर्म खून वाले, हॉट ब्लडेड एनिमल, वो इस तरीके के सिनारियो में बहुत जबरदस्त पैसे पैसे बना पाएंगे, but not in this scenario. तो again based on your psychology you have to select a stock. Just because a stock is giving profit that doesn't mean कि आप उसमें जंप करोगे, ऑलराइट, क्योंकि एक एग्रेसिव ट्रेडर ट्रेंड ट्रेडिंग में पैसा नहीं बना सकता। तो आपको कैसे स्टॉक ढूंढने चाहिए? हॉट स्टॉक, ऑलराइट। बिल्कुल उस तरीके से एक you know एक मान लीजिए 50 प्लस वाला व्यक्ति है, वो इस तरीके के सिनारियो में, in this kind of scenario they can not make money. क्यों? क्योंकि उनकी naturally decision taking ability slow होती है, पेशेंस ज़्यादा होती है। तो अगेन आपका जो नेचर है, आपका जो स्वभाव है, ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है, specially when it comes to stock market. अब जैसा एक उदाहरण दो कि अभी ये जो इसराइल और ईरान का जो चल रहा है ना, तो एफडी वाले, अब आप देखोगे कुछ समय के बाद एफडी वाले जो मीम्स है वो बनना शुरू हो जाएंगे, अरे आपके उसमें तो इतनी वॉलेटिलिटी, हम देख एफडी वाले देखो कितने शांति से जी रहे हैं। So again this is a kind of a psychology. FD वाले सही है, stock market वाले गलत है और वाइस वर्सा, ऐसा कुछ नहीं है। हम सबका जो विचार है और जो हमारी साइकोलॉजी है, जो हमारा एक इनर बिलीफ है, उसको ध्यान में रख के स्क्रिप्ट सिलेक्शन करना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि स्क्रिप्ट सिलेक्शन का मैंने आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट अभी मैंने आपके साथ शेयर किया, तो just write बलबॉन in a comment section. Alright, just write in a comment section. Wonderful. ये मुझे सीखना है प्रॉफिट डाइजेस्ट करना। हर हर बार प्रॉफिट में जाता हूँ और लॉस में एंड हो जाता है। अभिषेक जी यहाँ पे लिखते हैं कि गधे की तरह वेट करते रहते जाता हूँ, ऑलराइट, और फाइनल लॉस में एंड होता है। देखो Abhishek ji, so it is not like कि आप अपने आप को किसी के साथ एक तो कंपेयर ना करें, दैट्स फाइन। देखो इट इज, हम जनरली क्या करते हैं कि जो हमारा नेचर है, जो मेरा स्वभाव है, मैं उसके विपरीत you know stocks के अंदर या तो मैं ट्रेड लेता हूँ या तो उसके विपरीत सिनेरियो के अंदर मेरी strategy होती है। जैसे मैंने अभी आपको मैंने बताया कि अगर मान लीजिए जैसे फॉर एग्जांपल आप कहते हो कि वेट करते हो, इसका मतलब आप पेशेंस रखते हो। इफ यू हैव पेशेंस तो बेस्ड ऑन दैट आपको अपनी strategy कंस्ट्रक्ट करनी पड़ेगी। ऑलराइट, uh, जैसे मान लीजिए एफडी वाली जो कम्युनिटी है उनके अंदर पेशेंस बहुत ज़्यादा होता है, ऑलराइट, एंड रिस्क टॉलरेंस कम होता है। तो उन्होंने क्या किया, एफडी की, क्योंकि एफडी में वही चाहिए, पेशेंस चाहिए, रिस्क टॉलरेंस नहीं है, एक्सपेक्टेशन कम है, वैसे ही चलेंगे। तो अगर आपका जो स्वभाव है उसको अगर आप ध्यान में रख के <clears throat> अगर आप स्क्रिप्ट सिलेक्शन या strategy कंस्ट्रक्शन करना चाहते हो then it is wonderful. Alright, now सबसे पहले देखो ये यू नो अप्रैल महीने के बाद मई महीने में uh, या जुलाई महीने में मैं दो इवेंट में प्लान कर रहा हूँ, एक है अहमदाबाद में और एक है मुंबई में। और ये दोनों इवेंट में uh, एक फुल डे का सेशन मैं करना चाहता हूँ and my intention will be to you know stock market में साइकोलॉजी वाला जो पार्ट है, strategy वाला जो पार्ट है, ये मैं करना चाहता हूँ। तो if you guys are interested in joining in the live session which is which will happen in Ahmedabad and in Mumbai, ये दो सिटी में ही मैं करूँगा बिकॉज मैं क्या बीच में हूँ, मैं सूरत में हूँ, मेरे ऊपर की तरफ अहमदाबाद है और मेरे इस तरफ जो है वो मुंबई है, तो मैं बीच में यहाँ पे हूँ, तो मैं ये दो जगह पे ही मैं सेशन में करता हूँ, मैं तीसरे किसी लोकेशन पे मैं नहीं जाता। Alright, so if you guys are interested in joining the one day live lectures which will happen in Ahmedabad uh, in the May or in the June or in the uh, Mumbai, uh, just write uh, you know your city name in my WhatsApp number. देखो आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर देखो इधर कहीं पे दिख रहा होगा ना, ये सारा डिजिटल है, तो देखो यहाँ पे कहीं पे आपको व्हाट्सएप नंबर मेरा दिख रहा होगा, उसमें आपके सिटी का नाम आप वहाँ पे शेयर कर दीजिए। ये जो सेशन होगा इसमें you know I am going to you know share you a lot of insights, and if you guys are interested do let me know in a WhatsApp number. यहाँ पे कोई कमेंट नहीं करना है। ऑलराइट, तो देखो ये होगा, ये सारी चीज़ें it's a part of process. सही ट्रेड मिलेंगे, गलत ट्रेड मिलेंगे, uh, मतलब सही ट्रेड में सही एंट्री मिलेंगी, गलत एग्जिट हो जाएगा। It's a part of process, it's a part of evolution process. Alright, देखो गलतियां करने में कोई दिक्कत नहीं है अभिषेक जी, मैं आपको मैं कह रहा हूँ और आपके माध्यम से मैं सभी को कह रहा हूँ, गलतियां करो, रोज गलती करो, दिन में एक हजार गलती करो, लेकिन एक गलती को दूसरी बार मत करो। If you do that you will become a professional trader very very soon. Just write well born in a comment section. Alright, Antaram Jadhav ji, यहाँ पे नहीं लिखना है, ये जो मेरा व्हाट्सअप नंबर है ना, देखो ये पूरी स्क्रीन में कहीं ना कहीं आपको मेरा व्हाट्सअप नंबर दिख रहा होगा जाधव जी, आप उस व्हाट्सअप नंबर के ऊपर अपना सिटी का नाम खाली भेज दीजिए, सिर्फ सिटी का नाम और कुछ नहीं। जब भी सेशन होगा आपके सिटी में हमारे तरफ से आपको अपडेट आ जाएगा। Alright, so you just need to write your city name. Alright, that's it, nothing nothing apart from that. Alright, तो देखो अभी हमने जो डिस्कशन किया that is on ITC. अब मैं एक चार्ट और एक मैं आपके सामने ओपन करता हूँ और यहाँ पे हम करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ CaseStudy. ऑलराइट, अब ये जो स्टॉक का नाम है वो है रिलायंस। ऑलराइट, अब ये स्टॉक में आप देखोगे तो आपको कुछ, अ, पता चलेगा, कुछ समझ में आएगा। तो please now tell me in a comment section कि आपको ये जो चार्ट आपके सामने रखा है इस स्टॉक का जो नाम, now it's time for you to help me in a comment section कि इस स्टॉक के अंदर आपके ऑब्जर्वेशन क्या है, आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, आप यहाँ पे क्या समझ पा रहे हो। And for that I am giving you only and only 30 seconds quickly. Swing size कैसा दिख रहा है, प्राइस एक्शन कैसा दिख रहा है, ट्रेंड कैसा दिख रहा है, moving average कैसे परफॉर्म कर रहा है, गैप्स कैसे बन रहे हैं, सारी की सारी चीजें फटाफट से कमेंट सेक्शन में लिखो। Everyone please help me in a comment section कि आपको यहाँ पे क्या-क्या दिख रहा है, आपके ऑब्जर्वेशंस क्या-क्या हैं, आप यहाँ पे क्या समझ पा रहे हो। Please write quickly in a comment section, quickly quickly quickly. क्या दिख रहा है स्टॉक में, चार्ट में क्या दिख रहा है, आपका क्या एनालिसिस क्या है, स्विंग कैसे है, moving average कैसे है, गैप बन रहे हैं या नहीं, रिवर्सल कैंडल कैसे हैं, ट्रेंडी मार्केट में क्या बड़ी कैंडल से ट्रेंड आ रहा है या क्या आ रहा है। देखो, थोड़ी सी प्रैक्टिस करो। द जयंती जी लिखते हैं कि stock is on high and stock is trending, very good. Trendy stock है मतलब जब बढ़ रहा है तो बढ़ रहा है, जब घट रहा है तो घट रहा है, very good. Higher high higher low, no gap up, continue trend, very good. Raghu ji लिखते हैं, uh, बड़े स्विंग है, वेरी गुड। अभिषेक जी लिखते हैं कि असेंडिंग ट्रायंगल है, वेरी गुड। सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं है, MA line, very good. MA showing good indication, candles are small, no gaps, very good. Tips and tricks वाले भाई साहब। Reliance approaching breakout, very good very good very good. Gayatri ji को लगता है कंसोलिडेशन है, very good. Good swings tradable, very good. और ऑब्जर्वेशंस क्विकली क्विकली, और ज़्यादा कुछ आप यहाँ पे देख पा रहे हो, समझ पा रहे हो?
बड़ा ब्रेक करके consolidation. Ketan ji very good. Support and resistance, Satish ji what in support and resistance, थोड़ा सा डिटेल में आप लिखो। Alright alright alright, चलो आई वुड से ग्रेट। आप लोगों ने जो अटेम्प्ट किया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। <clears throat> आपने जो यहाँ पे लिखा दैट इज एब्सोल्युटली फाइन। अब चलो थोड़ा सा मैं बता दूं मैं यहाँ पे क्या देख रहा हूँ। देखो चार्ट मेरा शुरू हुआ यहाँ पे, इस जगह पे, चार्ट मेरा खत्म हुआ यहाँ पे, यानी ट्रेंड यहाँ पे है। वेरी गुड। दूसरा, अगर आपने एक चीज़ ध्यान से अगर ऑब्जर्व की हो तो देखो जब भी यहाँ पे स्टॉक ने इस जगह से जब भी गिरावट की, ऑलराइट, तो ये जब भी ये स्टॉक ने moving average को टच किया ना, वहां से इसने रेजिस्टेंस लिया। अप ट्रेंड के अंदर moving average के पास इसने सपोर्ट लिया, डाउन ट्रेंड के अंदर moving average के पास इसने रेजिस्टेंस लिया। तो आप यहाँ पे इस तरीके के स्टॉक में you can use the M A as a dynamic support and resistance. हर एक स्टॉक में moving average will not going to act as if a <clears throat> support and resistance, alright. तो कुछ स्टॉक में moving average can work as a dynamic and support resistance, लेकिन हर एक में नहीं। तो ऐसे स्टॉक भी आपको ढूंढने पड़ेंगे। Now why this kind of price action is important, alright, क्योंकि अभी यहाँ पे एक हमारे भाई साहब अभिषेक जी कह रहे हैं कि वो पेशेंस रखते हैं और फिर पैसा नहीं मिलता, ऑलराइट। कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं कि भाई एंट्री सही है लेकिन एग्जिट गलत हो जाती है। तो मान लीजिए कि भाई मैंने यहाँ पे बाई कॉल लिया, इस जगह पे मैंने यहाँ पे बाई कॉल लिया, इस जगह पे मैं एग्जिट हो गया, डर गया, घबरा गया, फियर, ग्रीड, कोई भी, तो आप वापस से एंट्री तो ले सकते हो। So market can give you the second chance, लेकिन उसके लिए right stock, right indicator, right strategy, right approach, alright. तो यहाँ पे ये बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है ओवरऑल। <clears throat> एक मैडम ने यहाँ पे, मैडम ने या सर ने, किसी ने यहाँ पे लिखा that stock is in consolidation, that absolutely fine. ये देखो ये एक, एक तरीके का कंसोलिडेशन है, लेकिन इस कंसोलिडेशन के बाद स्टॉक ने यहाँ पे इस जगह पे मल्टी ईयर का ब्रेकआउट दिया। <clears throat> तो this is called your multi year का breakout, alright. So again this should be, this should be part of your trading strategy कि इस स्टॉक में क्या करें। जैसे अगर आप सिर्फ जिगजैग लगाओ तो देखो जिगजैग आपको यहाँ पे क्या कह रहा है कि यहाँ पे है मेरा resistance which is acting like a support, alright. तो रिलायंस इंडस्ट्रीज अगर ये लेवल जो कि इसका लाइफ टाइम हाई है अगर इसने क्रॉस किया तो I am going to take a buy call. अगर इसने ये लेवल ब्रेक किया which was my previous important level. तो मैं यहाँ पे शॉर्ट सेल की मैं पोजीशन बनाऊंगा। Also I have a confirmation of this zigzag. तो इस तरीके से आप बड़े ट्रेड, बड़े प्रॉफिट वाले ट्रेड बड़े आराम से ले सकते हो in a stock like Reliance Industries. और ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो when you use the indicator in a proper manner. Alright, तो मैं चाहता हूँ कि आप सारे लोग इस तरीके के, uh, you know CaseStudies को आप और करो और प्रैक्टिस करो, uh, ऐसे और एनालिसिस आप करो, और मेरे तरफ से जो अपडेट है वो आपको बहुत ही जल्दी मिलने वाले हैं। तो अभी मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ी सी प्रैक्टिस और करो, और उसके लिए let me just try to take you to one more chart. Alright, तो अब और थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे और नेक्स्ट लेवल के ऊपर जाएंगे। And let me just try to take you to a stock. <clears throat> एक स्टॉक जो कि बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉक है, काफ़ी पुराना स्टॉक है, और ये जो कंपनी है इससे I am, I am very much sure कि आप लोग भी जुड़े हुए होंगे। तो again I would say company का जो नाम है, स्टॉक का जो नाम है, उसको मैं कर देता हूँ हाइड, क्योंकि इस स्टॉक के नाम से हमें कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। आपको इस स्टॉक को देखना चाहिए और इस स्टॉक, इस स्टॉक के अंदर जो आपका एनालिसिस है वो आपको यहाँ पे करना है। आपको क्या दिख रहा है, कैसे दिख रहा है, क्या समझ में आ रहा है, क्या नहीं समझ में आ रहा है, please help in a comment section. Alright, आपको इस स्टॉक में क्या दिख रहा है फटाफट से मुझे बताओ। I am waiting for your reply. Stock का नाम भूल जाओ, स्टॉक के नाम से कोई लेना देना नहीं है। ये जो एम ए हम इस्तेमाल कर रहे हैं, दिस इज 39 टिप्स वाले भाई साहब। ये 39 का simple moving average है। We are in a daily time frame. क्या दिख रहा है आपको? Everyone quickly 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 quickly. Swings कैसे बन रहे हैं, कैंडलस्टिक कैसे दिख रही है, आपको क्या समझ में आ रहा है? Can you please help me in a comment section everyone. Support and resistance MA, हाँ एमए को, अ, support resistance, dynamic support resistance के तौर पे, अ, यहाँ पे, अ, देखा जा सकता है। That's beautiful Gayatri ji, wonderful.
Stock is at all time high and now it's a trendy stock. If cross high then going on a buy side. Wonderful, great Jayanti ji, wonderful. और कुछ? Uptrend swings are small, MA act as support and resistance, very good. Ketan ji लिखते हैं higher high formation, very good. Zigzag support to moving average and move, big move, very good, wonderful. Satishta ji very good, great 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 great. और कोई ऑब्जर्वेशन? कौन से स्टॉक में ज़्यादा लंबे स्विंग होते हैं ये स्टॉक के अलावा? ढूंढो ए टू जेड वाले भाई साहब। Practice practice practice. Candles are small, no gaps. अब देखो, एक तो कैंडल छोटे नहीं है, ये जो चार्ट आपके सामने है ये दो साल का चार्ट है, इसके लिए शायद आपको कैंडल स्टिक भी छोटे लग रहे हैं, स्विंग्स भी आपको छोटे लग रहे हैं। आ, आ, जादव जी यहाँ पे लिखते हैं कि स्लो मूवमेंट है, ये स्लो मूवमेंट नहीं है, ये आपको इसके लिए लग रहा है क्योंकि जो चार्ट है ये दो साल का है। राइट, ये मैंने जानबूझ के मैंने किया, मैं ये देख रहा था कि आप इसको ऑब्जर्व कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। If you can just look at this area, यहाँ पे है मार्च 2022 और यहाँ पे है मई 2024। तो ये एक तो सबसे पहले स्विंग्स छोटे नहीं हैं। अगर आप यहाँ पे प्राइस देखोगे तो लो है 6500 का, यहाँ पे आप हाई देखोगे तो वो है ऑलमोस्ट 13,000 का, यानी स्टॉक ऑलमोस्ट डबल हो गया। ये लो से यहाँ से ये लो से ये हाई तक ये डबल हो गया भाई साहब, राइट। तो अगेन आई वुड से ये थोड़ा सा आप भी इसको देखो, चार्ट को जब भी आप जूम इन जूम आउट करोगे ना तो आपको इनसाइट्स मिलेंगे। तो आपने देखा होगा मैं कभी भी मैं स्टॉक का चार्ट है ना, मैं ऐसे ऐसे मैं बहुत करता हूँ, राइट, मैं बहुत बार मैं ऐसे ऐसे करता हूँ, बट मेरे लिए क्या है, बस इतना सा इन अ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड, बस इतना सा मैंने कर लिया, मेरा काम हो गया, मुझे सब कुछ समझ में आ गया। और अब अगर आप जैसे आपने यहाँ पे किया नाउ, ये जो चार्ट आपके सामने अभी मैंने जो लगाया that is from the year 2015, 2015 से। अब देखो हमने इसको दो मिनट भी देखा, ऑलराइट, तो भी आपको कुछ समझ में आया ना, आपके दिमाग में कुछ ना कुछ पिक्चर बना होगा ना। So this, this chart is majorly for a purpose to help you understand the power of doing the practice. हमको हर एक चीज़ को मल्टीपल एंगल से देखना पड़ेगा। अगर मैं एक ही स्टॉक को एक ही तरीके से देखूंगा तो पैसे नहीं बनेंगे। But before I move forward, आप जिन जिन लोगों ने जो भी कमेंट किया, आप सबके लिए can I have a big round of applause for all of you? <clears throat> वंडरफुल। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से एक बार आप सभी के लिए जोरदार तालियां, क्योंकि देखो आपने जो एनालिसिस किया, आपने जो प्रैक्टिस किया, trust me this is really really very very good. I genuinely appreciate that. <clears throat> Alright, तो सतीश जी यहाँ, सतीश, सतीष्ठा जी यहाँ पे लिखते हैं this exercise is helpful, very good, thank you so much. ऐसी और एक्सरसाइज, ऐसी और प्रैक्टिस हम करते रहेंगे, but for that you need to you know stay connected with me, आपको मेरे साथ जुड़े रहना पड़ेगा। और अब अगर आप इस स्टॉक को ध्यान से देखो, ऑलराइट, अब यहाँ पे स्टॉक ने क्या किया, ये आपका स्विंग आपका हाई और ये वाला स्विंग आपका लो, ऑलराइट, और इस जगह पे है आपका ये प्रीवियस स्विंग हाई, ऑलराइट। तो अब कल अगर मार्केट गिरे तो यहाँ से बेचने के बजाय यू नीड टू सी कि यहाँ से या यहाँ से रिवर्सल कहाँ आता है, तो ऊपर से बेचने की बजाय नीचे से बाय करना हो सकता है कि ये ज़्यादा फायदेमंद हो। And this we have came on a conclusion based on zigzag and based on moving average. Alright, moving average बहुत जगह पे एक डायनामिक सपोर्ट रेजिस्टेंस के तौर पे काम करती है, लेकिन अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे इस एरिया में, इस जगह पे moving average ने आपको सिर्फ और सिर्फ फेक सिग्नल दिया। जितने भी सिग्नल ये एरिया में बने हैं वो सारे के सारे फेक सिग्नल हैं। तो ये फेक सिग्नल यहाँ पे क्यों आए, इससे बचे कैसे, ये ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया। Because what we need, we need a, you know a big swing, what we don't need is a consolidation. तो जब जब आपके स्टॉक में कंसोलिडेशन दिखे तो वहाँ पे moving average को ना आप डायनामिक सपोर्ट के तरीके से इस्तेमाल करोगे, ना आप moving average को डायनामिक एंट्री के तौर पे आप देखोगे, ना री एंट्री के तौर पे देखोगे। इनफैक्ट अगर आपको मैं एक, अ, एक आई, आई वुड से एक मैं एक गुरु मंत्र में दूं तो वो ये है कि जब जब आपका जो स्टॉक है वो कंसोलिडेशन के अंदर आए तो उस जगह पे आपको एक ही चीज़ करना चाहिए, कंसोलिडेशन का हाई एंड कंसोलिडेशन का लो, इसको आप प्लॉट करके रख लीजिए। एंड उस समय as long as your price is within that zone, right, आप वहाँ पे moving average को बंद कर दीजिए। क्योंकि अगर आपने moving average दिखा तो फिर आपके मन में unnecessary you know thoughts provoke करेंगे और वो आपको गलत ट्रेड करने के लिए प्रोत्साहित करेंगे, जो हमें नहीं करना है। तो याद रखिए, मैं एक चीज़ में हमेशा मैं stock market के अंदर कहता हूँ that stock market it's a pure and pure brain game. ये दिमाग का खेल है, ये और कुछ नहीं है। तो दिमाग का खेल दिमाग से खेलना पड़ेगा, और दिमाग का खेल आप दिल से नहीं खेलोगे। मुझे पैसे चाहिए, मुझे, मुझे अपने बिजनेस को, यू नो, मुझे बिजनेस में प्रॉब्लम है, मेरे जॉब में प्रॉब्लम है, and for that I am here in stock market. ये जो प्रॉब्लम है ये आपके दिल के प्रॉब्लम है, आपके इमोशन के प्रॉब्लम है। तो अगर दिमाग का खेल दिल से खेलोगे तो लॉस ज़रूर होगा, और ये हमेशा हम गलती करते हैं If you think what I've said just now, that is absolutely fine, absolutely true, then just write Balbon in a comment section. दिमाग का खेल दिल दिमाग से खेलना पड़ेगा, दिमाग का खेल दिल से नहीं खेल सकते। दिल का जो अ, भाव है उसको दिमाग से नहीं खेल सकते। जैसे हम कहते हैं कि जब भी हम किसी से प्रेम करते हैं तो दिल से करते हैं, तो वहां पे षड्यंत्र नहीं रचाया जा सकता। तो बिल्कुल इस तरीके से जो काम दिमाग का है, जो जगह दिमाग की है, वहां पे दिमाग ही चाहिए। नाउ अगर आज के सेशन को एक से दस में अगर आपको नंबर देना पड़े, दस यानी बहुत बढ़िया, एक यानी सबसे खराब, तो आज के इस सेशन को एक से दस में आप कितने नंबर दोगे, ये मैं चाहता हूं कि फटाफट से अभी इसी समय कमेंट सेक्शन में आप लिखिए। एंड, uh, उसके बाद if you have any questions do ask your questions in a comment section. लेकिन पहले आपके जो, uh, you know review है for this session, please help me in a comment section कि एक से दस में आज इस सेशन को आप कितने नंबर दोगे। एंड फिर उसके बाद I will try to take your general and common questions. मैं आपको फिर से मैं बता दूं कि मैं मई महीने में या शायद जुलाई में, जून महीने में नहीं, मई या शायद जुलाई में I am planning a two session, one in Ahmedabad and one in Mumbai, या शायद किसी एक ही जगह पे। मैं क्या करूंगा मैं नहीं जानता, लेकिन अगर आप अहमदाबाद या मुंबई में वन डे का सुबह से लेकर शाम तक रविवार को मिलेंगे, शांति से मिलेंगे, पूरे दिन हम बातें करेंगे, पढ़ाई करेंगे, stocks निकालेंगे, strategy बनाएंगे, बड़े पैसे कमाने की रणनीति बनाएंगे, ये सारी चीज़ें हम करेंगे। And if you guys are interested, आपको सिर्फ मेरा जो व्हाट्सअप नंबर शायद आपको यहाँ पे इस जगह का यहाँ पे, हाँ, you can see might be somewhere here, तो यहाँ पे आप सिर्फ इस व्हाट्सअप में अपना सिटी का नाम लिख के मुझे भेज दीजिए and my team will get back to you and they will give you all the information. Alright, so, uh, thank you so much Satishta ji, thank you so much Jadav ji, Ketan ji धन्यवाद, जादव जी धन्यवाद, गायत्री जी आपका भी धन्यवाद, पल्लवी जी धन्यवाद, जयंती जी धन्यवाद, रघु जी आपका भी धन्यवाद। आप सारे लोगों का आज इस सेशन में, अ, अ, आना और आपने जो कमेंट किया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। If you have any particular questions quickly ask your question, उसके बाद फिर, फिर हम इस सेशन को समाप्त कर सकते हैं। देखो, technical analysis में जो शुरुआत है वो हमेशा कैंडल स्टिक से होती है, एक दूसरा आ, आपके वॉल्यूम से होती है, क्योंकि candle stick will help you in taking entry और exit, volume will help you in giving the confirmations. फिर जो तीसरी चीज होती है that is your chart pattern. ये हायरार्की मैं बता रहा हूँ, इसको लिखना चाहते हो तो आप लिख लीजिए। पहली कैंडल स्टिक, दूसरा वॉल्यूम, तीसरा चार्ट पैटर्न, ऑलराइट, चौथा स्विंग, ऑलराइट, पांचवा आपका, uh, you know filters. Filters में आप you can use the consolidation, you can use the gap, you can use the you know sequential candles, you can use the reversal candle. आप बहुत सारी चीज़ें आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये हायरार्की अगर आपने ध्यान में रख लेना, आपका काम तमाम हो गया। तो जितना ये टेक्निकल इंपॉर्टेंट है उतना ही साइकोलॉजी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ you know technicals काम नहीं करेंगे। जैसे ये सैटरडे संडे में मार्केट में जो भी ये बाहर हुआ, stock market के बाहर, और राइट, उसका इंपैक्ट हमें मंडे को दिखेगा। तो टेक्निकल शायद ये सारी चीज़ों को डाइजेस्ट ना कर पाए। सो ओनली टेक्निकल इससे भी काम नहीं चलेगा, ओनली साइकोलॉजी इससे भी काम नहीं चलेगा। हमको ये सबको मिक्स एंड मर्ज करके एक बहुत ही बेहतरीन एक हमें I would say एक strategy बनानी पड़ेगी, एक यहाँ पे यू नो एक प्लान बनाना पड़ेगा, एक ब्लूप्रिंट बनाना पड़ेगा। I am a big fan of you sir, thank you sir, ten on ten. Satish sir ji thank you so much. मुझे लगता है कि आपके सारे क्वेश्चंस आज इस सेशन के अंदर मैंने ले लिए और मैं इतना ही कह सकता हूँ कि आज इस सेशन के अंदर आप लोग आए, जुड़े, मुझसे मिले, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। I am going to see all of in the next session. Till then take care of your hard earned money and जय हिंद।